Hello students, welcome to Gyanm College on YouTube. So कैसे हैं आप लोग सभी? This is Anil और मैं आपका स्वागत करता हूं ज्ञानम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। आप सभी को पता है कि आपका एग्जाम हर हिमाचल प्रदेश क्लर्क का एग्जाम है और इस एग्जाम में आपको सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चन आए थे, यानी प्रीवियस ईयर पेपर में किस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। जल्दी से एक बार लाइव जुड़े स्टूडेंट सारे और देखें जो इस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिन्होंने ये फॉर्म फिलअप किया है, उसके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि पास्ट में यानी प्रीवियसली जो क्वेश्चन पेपर है वो किस तरह के क्वेश्चंस आए हुए थे। तो आज हम PREVIOUS YEAR PAPER को डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से एक बार लाइव हो जाएं, जल्दी से स्टूडेंट एक बार लाइव हो जाएं। और जो जो लाइव हो चुके हैं वो एक बार जरूर आ, अपनी प्रेजेंस शो करें स्टूडेंट्स, एक बार कि कौन कौन आया है, हाय हेलो एक बार स्टार्ट करें ताकि एक ऑफलाइन क्लास जैसा माहौल बन सके। जल्दी से आप एक बार लाइव हो जाएं भाई, जल्दी जल्दी से लाइव जुड़ें। PREVIOUS YEAR PAPER HP clerk का, हिमाचल प्रदेश क्लर्क क्लरिकल एग्जाम का हम लास्ट ईयर पेपर डिस्कस कर रहे हैं, PREVIOUS YEAR PAPER डिस्कस कर रहे हैं। आपको आइडिया आएगा इससे कि किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। Study facts, hello Nitika Kumari, hello भाई। क्या आप लोग HP CLERK के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं? चिराग कटारिया, अच्छा मोदी जी का बर्थडे है। Lokesh, good afternoon, I am fine, कैसे हो आप, कैसे हो लोकेश जी?
एक बार जल्दी से एक बार अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो, एक बार तो शेयर करो इस वीडियो, अ, लेक्चर को, ताकि, अ, जो स्टूडेंट्स हिमाचल प्रदेश की, अ, तैयारी कर रहे हैं, क्लर्क के लिए तैयारी कर रहे हैं, उनकी बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी। क्लियर है? उनको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि प्रीवियसली किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो एक बार शेयर कर देंगे। चलिए मैं ये क्वेश्चन पेपर आपको करवा देता हूं। एक इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि HP clerk यानी हिमाचल प्रदेश क्लर्क के एग्जाम के लिए जो आगामी बिल्कुल अपकमिंग एग्जाम है आपका, उस एग्जाम के लिए हमने, अ, Mock Test Series निकाली हुई है, मॉक टेस्ट निकाले हुए हैं। इनके लिए आपके है ना, आपको लेनी चाहिए ये HP clerk exam 2020 के लिए, यानी 170 क्वेश्चंस आते हैं इसमें, 170 क्वेश्चंस आते हैं, यानी इनटू में 10 टेस्ट, यानी 10 टेस्ट होंगे, ये 10 मॉक टेस्ट होंगे, और यानी आपके कितने क्वेश्चंस हो गए, 1700 क्वेश्चंस मिलेंगे आपको ज-, जो जो एग्जाम में, जैसे जीके, रीजनिंग, हिंदी है ना, ये सभी कुछ इन्वॉल्व रहेगा इसमें। क्लियर है? तो यहाँ पे नहीं भाई, अ, लोकेश जी, नहीं भाई, पॉलिटी को स्टॉप थोड़ी ना किया है, पॉलिटी स्टार्ट हो जाएगी। जैसे एग्जाम आते हैं आपके, आपको जरूरत होती है जब कि आपका एग्जाम है नजदीक, तब जैसे अब HP clerk के लिए स्टार्ट हो जाएंगे आपके लिए लेक्चर सीरीज, ठीक है। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि बहुत ही जबरदस्त तरीके से हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ पिछले PREVIOUS YEAR PAPERS के थीम पे हमने Mock Test Series आपके लिए लॉन्च कर चुके हैं। आप ये Mock Test Series Gyanm App जो है अपनी Gyanm App, Gyanm App का डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डला, डला हुआ है। जो नए जुड़े हैं, जो नए जुड़े हुए स्टूडेंट हैं, अ, जो हमें देख पा रहे हैं, पहली बार हमें सुन पा रहे हैं, वो ध्यान से देखें कि डिस्क्रिप्शन लिंक में Gyanm App को डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है आपको, और उसे आप, अ, डाउनलोड करने के बाद वहां पे भी देखेंगे, यहाँ फोन भी कर सकते हैं, यहाँ आप फोन भी कर सकते हैं, अ, ज्ञानम इंस्टीट्यूट में कि आपको अगर Mock Test Series चाहिए तो आप वहां से परचेज कर सकते हैं। क्लियर है? तो Gyanm App पे हमने full Mock Test Series launch कर दी है। 170 क्वेश्चंस एक, एक पेपर में, यानी एक मॉक टेस्ट में 170 क्वेश्चंस हैं, जैसा आपका थीम होता है एग्जाम का। 85, अ, यानी मार्क्स का एग्जाम होता है ये HP clerk का, ठीक है। तो एक बार ये भी परचेज करने की कोशिश करेंगे, और ये सिर्फ just at a rate of four double nine, चार सौ निन्यानवे रुपए की Mock Test Series है। आपको 10 इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट मिलेंगे, बहुत ही बढ़िया ढंग से मैनेज किए हुए, यानी एक बात से वो एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस, हमेशा ज्ञानम एग्जाम ओरिएंटेशन पे ध्यान देता है। क्लियर है?
चलिए क्वेश्चंस देखते हैं जल्दी जल्दी से और पत-, अ, देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आए थे। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए आपका स्क्रीन पे आपको पहला क्वेश्चन नजर आ रहा है स्टूडेंट कि rice cultivation is associated with which of the following Harappan site. किस हड़प्पा की साइट से, किस हड़प्पा की इंपॉर्टेंट साइट में राइस कल्टीवेशन, आप समझ पा रहे हैं राइस मतलब चावल की खेती कहां पे ज्यादा होती थी, तो ये है लोथल। लोथल गुजरात में है और ये एकमात्र पोर्ट सिटी है। जिन क्वेश्चंस को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं इन क्वेश्चंस को दोबारा आने के चांसेस हैं और मैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी साथ साथ करवा रहा हूं। क्लियर है? कपिल सरोहा, भाई अभी, अ, गवर्नमेंट का कोई इंस्ट्रक्शन नहीं आया है, लेकिन कहीं ना कहीं न्यूज आई जा रही है कि 1 अक्टूबर से ओपन हो सकते हैं। 1 अक्टूबर से कॉलेज ओपन, कॉलेज स्कूल ओपन कर, कर, आ, आ, कर दिए जा सकते हैं, उन्हें खोला जा सकता है, पर अभी श्योर नहीं है। जब गाइडलाइंस आएंगी उस हिसाब से देखेंगे, अभी कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है ऐसा। चलिए, आ, ये थी आपकी राइस कल्टीवेशन। ये प्रीवियस ईयर में HP CLERK में एग्जाम, एग्जाम में जो है क्वेश्चन आया था, बहुत easy question, rice cultivation. Couple burial यानी, अ, दंपत्ति मींस हस्बैंड और वाइफ के को एक साथ ही, अ, यहाँ दफनाया जाता था, ब्यूरी किया जाता था। ये कपल ब्यूरियल जो है ये भी हमें लोथल से मिला। गुजरात में है जगह, पोर्ट, एकमात्र port city of Harappa, Harappa civilization की एकमात्र, अ, पोर्ट सिटी जहां पे बंदरगाह था, जहां से वाटर शिप्स के थ्रू क्या होता था, ट्रेड होता था। जो भी स्टूडेंट जुड़े हैं प्लीज एक बार अपनी प्रेजेंस जरूर शो करें, प्रेजेंस जरूर शो करें अपनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। Next, in which text are the basic doctrines of Jainism deal with. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आ, जैनिज्म के ज्यादातर जो भी, आ, इनकी डॉक्ट्राइंस हैं, इनके जो प्रिंसिपल्स हैं, सिद्धांत हैं, वो, आ, जो है उनकी बुक्स के अंदर कंपाइल किया हुआ है। और इन बुक्स को बहुत सारे नाम है, भगवती सूत्र भी नाम है इन्हीं का, है ना, कल्प सूत्र भी है। तो ज्यादातर ये सूत्र है, सूत्रों के अंदर मतलब सूत्राज के अंदर अपनी डॉक्ट्राइंस को कंपाइल किया हुआ था। तो यहां जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मूल सूत्र। क्लियर है? तो ज्यादातर जो बेसिक डॉक्ट्राइंस थी वो मूल सूत्र के अंदर थी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। The earliest mention of medicines can be found in.
देखिए चार वेद आपके लिखे हुए हैं। देखो चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद एंड अथर्ववेद। तो इनमें जो अथर्ववेद है इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलता है? सबसे पहले दवाइयों का, दवाइयों का सबसे पहले जो जिक्र है वो कहां पे है? वो अथर्ववेद के अंदर है। जल्दी से नोट करते हुए चलें, जल्दी से नोट करें इन क्वेश्चंस को। साक्षी पांडे, जय हिंद, जय हिंद बेटा, जय हिंद। चलिए जल्दी जल्दी से क्वेश्चंस को करते हुए चलते हैं। Next one, which of the following was the widely exported metal during Gupta age? आप सभी को पता है कि मौर्यन के बाद अगर कोई इंपॉर्टेंट किंगडम आती है तो वो है गुप्ता एम्पायर। क्लियर है? गुप्त साम्राज्य जो था उसके अंदर सबसे ज्यादा जो एक्सपोर्टेड मेटल थी वो थी आपकी आयरन एंड स्टील। आयरन और स्टील का सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करते थे गुप्ता टाइम में। Next one is the world Buddha means, बहुत ही इजी क्वेश्चन, जो महात्मा बुद्ध को हम क्या कहते थे? बुद्धा का मींस, बुद्ध मींस इनलाइटेंड वन, यानी जिसे ज्ञान प्राप्त हो चुका है, जिसे निर्वाण प्राप्त हो चुका है, उसे क्या कहते हैं आप? Buddha means enlightened one. Clear है? Next one, which of the following cities lost its eminent position in the post Gupta period? आ, आ, मतलब गुप्ता के बाद कौन सी इंपॉर्टेंट सिटी ऐसी थी जो अपनी एमिनेंट पावर, मतलब इतनी फेमस और इतनी समृद्ध होने के बावजूद अपना अस्तित्व खो चुकी थी, मींस बहुत ही कम पॉपुलर, कम फेमस और कम एडवांस हुई, वो थी पाटलिपुत्र। आज भी देखते हैं, आज के टाइम पे इसे पटना कहा जाता है। आज इसका नाम पाटलिपुत्र का नाम बिहार में, बिहार की कैपिटल का पटना, ठीक है जी, पटना बोला जाता है। क्लियर है? तो यानी पटना जो है आज के टाइम पे आप देखते हैं कि बिहार में, अ, थोड़ा बोला जाता है कि, अ, बोला क्या है, ये एक फैक्ट भी बन चुका है कि बिहार में गरीबी इसीलिए है क्योंकि इसके बाद पाटलिपुत्र, आप देखेंगे ना, मगध का हिस्सा हुआ करता था बिहार, और बहुत ही, अ, बहुत ही समृद्ध एक सिविलाइज्ड स्टेट था उस टाइम, लेकिन आज के टाइम पे क्या हो गया है, ये आ, थोड़ा अपनी एमिनेंट पोजीशंस को खो चुका है। क्लियर है? आगे देखते हैं, चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। Dhruv Sena was the ruler of, जो ध्रुव सेना था, ध्रुव सेना एक रूलर थे, ध्रुव ध्रुव सेना वन टू, तो ये दोनों ही, अब ध्रुव सेना की बात हो रही है तो ये काठियावाड़ में ही शासन करते थे, ये रूलर थे काठियावाड़ के। क्लियर है? काठियावाड़ के रूलर थे। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आई? जल्दी जल्दी से आ, थोड़ा सा ना रिस्पॉन्स है ना साथ साथ करते हुए चलो, आप रिस्पॉन्स देते हुए चलो ताकि मेरा भी मन लगा रहे और मुझे भी ऑफलाइन क्लासेस जैसा ही माहौल यहां पे क्रिएट हो।
क्लियर है? नेक्स्ट वन देखते हैं, the founder of Sena dynasty. जो सेन वंश था, सेन वंश जो था वो, अ, अ, वंश के जो मेन फाउंडर थे उनका नाम पूछा गया है आपसे। इनका नाम था विजय सेना, विजय सेना। इसके बाद ही आते हैं ध्रुव सेना टाइप, ठीक है। तो ये भी काठियावाड़ में, काट गुजरात के क्षेत्र में, ठीक है, गुजरात पे इनका मेन रूल था। क्लियर है? चलिए next one is the only sultan who declared himself caliph. खलीफा बोला जाता है इन्हें। अगर हिंदी में बात करूं तो खलीफा मींस हेड। तो, आ, टर्की के अंदर सबसे ज्यादा देखने को मिलता था। आपको पता है खिलाफत आंदोलन हुआ था, खिलाफत मूवमेंट जो है 1920 में गांधी जी के साथ शौकत अली और मोहम्मद अली, अली ब्रदर्स ने मिलके गांधी जी के साथ खिलाफत आंदोलन इसीलिए किया था क्योंकि अंग्रेज लोगों ने टर्की के अंदर मुस्लिम कम्युनिटी के कल्चर में उन, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन में घुसने की कोशिश की, जिसकी वजह से उन्होंने कैलिफा वर्ड जो है हटा रहे थे, सुल्तान को बोला जाता है। तो यहाँ पे ये सिर्फ ओनली जो थे ये थे मुबारक शाह खलजी, जिन्होंने अपने आप को ख-, खलीफा घोषित कर दिया था, अनाउंस कर दिया था। क्लियर है? क्लियर है स्टूडेंट? चलिए आगे बढ़ते हैं। Who was the king of Vijayanagar at the time of Battle of Talikota? Talikota, uh, battle के टाइम पे, uh, विजयनगर, आप सभी को पता है साउथ के अंदर है ना, बहमनी किंगडम और विजयनगर किंगडम दो इंपॉर्टेंट किंगडम थी। उस टाइम, अ, जब बैटल ऑफ तालिकोटा हुआ तो उस टाइम दे, अ, जो थे सदाशिव राय, सदाशिव राया जो थे उस टाइम विजयनगर के किंग थे। जल्दी से नोट करो, जो नहीं समझ में आता वो जरूर पूछें। नहीं बेटा, अलाउद्दीन खिलजी नहीं था, वो मुबारक शाह खिलजी था, अलाउद्दीन खिलजी नहीं था। वो अपने आप को, अ, खलीफा वर्ड नहीं था उनके लिए, ठीक है। क्या ये बात समझ में आई? चलिए, what did Akbar call the sophisticated जो फेथ था सूफी संत के अंदर, यानी सूफीज्म के अंदर जो उनके फेथ को वो एक नया धर्म, एक नया रिलीजन बनाने की कोशिश की गई। इसके प्रिंसिपल्स थे बहुत ज्यादा। तो यहाँ पे दीने इलाही, दीने इलाही ये, अ, करीब जो दीने इलाही संवत है ये 1883 में इलाही संवत, 1882 और, अ, एटी, अ, 1582, बयासी, पंद्रह सौ तिरासी के आसपास दीने इलाही, एक नए धर्म की, एक नई फेथ की शुरुआत की थी अकबर ने। क्लियर है? अकबर जो कि पंद्रह सौ छप्पन में राज सिंहासन संभालते हैं। इनके पिता जो थे हुमायूं, हुमायूं की मृत्यु के बाद अकबर को गद्दी मिली और अकबर ने, देख रहे हैं आप, इतनी कम उम्र में, है ना, इतनी कम उम्र में इन्हें कालानौर, पंजाब के कालानौर क्षेत्र में इनका सिंहासन पे क्राउन, यानी इन्हें इनका क्राउन का जो समारोह हुआ था वो कालानौर पंजाब में, और पंद्रह सौ तिरासी, बयासी तिरासी के अंदर इन्होंने दीने इलाही रिलीजन बना दिया था। क्लियर है? क्लियर है स्टूडेंट? अब next, which of the following had special influence over Shivaji's character? देखिए जो शिवाजी का मेन कैरेक्टर था, यानी शिवाजी के अंदर जो फीचर्स थे, वो जो उनके अंदर एटिकेट्स थे, गट्स थे, वो कैसे आए, उनका सबसे ज्यादा इंपैक्ट उनकी माता का था उनके ऊपर। मदर की स्ट्रेटजी फॉलो करते थे, ये सब आपको देखने को मिलता है। मदर से शिवाजी के अंदर बहुत सारे जो हैं, जो फीचर्स थे, जो इतने पावरफुल कैरेक्टर के वो रहे, वो उनका प्रभाव, माता जी का प्रभाव था उनके ऊपर। क्लियर है? क्या ये बात क्लियर है? The chain of justice is associated with, देखिए चेन ऑफ जस्टिस का मतलब है, चेन ऑफ जस्टिस का मतलब है कि इन्होंने ना एक जहांगीर के टाइम पे, मुगल एम्परर के टाइम की बात कर रहा हूं मैं, मुगलों के टाइम पे चेन ऑफ जस्टिस जहांगीर ने स्टार्ट किया था, जिसके अंदर न्याय करने के सिद्धांत लिखे हुए थे कि न्याय कैसे होगा। क्लियर? ठीक है, चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। Which community brought the influence of, जो जोरास्ट्रियनिज्म है इंडिया के अंदर, बेसिकली ये किसके टाइम पे, यानी जो जोरास्ट्रियनिज्म ये जो है ये, ये कौन से धर्म के अंदर आता है, है ना। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ये किस, ना तो गुजराती लोगों का है ये, ना आर्यंस, आर्यंस का भी नहीं है, टर्क्स का भी ये नहीं है, तो ये पारसी का है। यानी ये जो धर्म है, हम बोलते हैं ना, जैसे क्रिश्चियन बोलते हैं वो ईसाई हो गए, हिंदू, ऐसे ही ये जो जोरास्ट्रियनिज्म जो है ये पारसीज का है। क्लियर? पारसी लोगों का धर्म है।
क्या ये बात समझ में आई? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे, ये ऐसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस पेपर, देख रहे हैं आप, बहुत आसान है, मॉडरेट भी है, कुछ क्वेश्चन डिफिकल्ट भी मिलेंगे। तो उसी थीम से हमने HP clerk के लिए मॉक टेस्ट निकाले हुए हैं, ठीक है। मॉक टेस्ट परचेज करने का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। जो रियल एस्पिरेंट है, जो तैयारी कर रहे हैं, वो जरूर इस बात को सुने कि HP clerk exam के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, थीम, आपकी इवैल्यूएशन उन मॉक टेस्ट पे होगी। क्लियर है? In British India the middle class in Bengal mainly consisted of, जो आ, आ, अगर मैं बात करूं ब्रिटिश इंडिया की, जब हम गुलाम थे, the middle class, middle class जो फैमिली है बंगाल के अंदर, बेसिकली वो क्या थे, यानी ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि वो ज्यादातर खेती ही करते थे, यानी जमींदार थे। बंगाल के अंदर ज्यादातर जमींदार मिडिल क्लास फैमिली में लोग आ, खेती ही करते थे। क्लियर है? ठीक है। Next one is the most outstanding leader among the extremist. Extremist में मतलब गरम दल के नेताओं में, देखिए कांग्रेस दो भागों में बटी हुई थी, दो दलों में थी। पहला जो था वो था एक्सट्रीमिस्ट मॉडरेट फेस, मींस नरम दल जो शांत रहते थे। एक थे एक्सट्रीमिस्ट जो गरम दल, यानी भगत सिंह, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, है ना, ये सब थे इसमें। तो यहां पे सबसे मोस्ट आउटस्टैंडिंग पूछा गया है जो थे एक्सट्रीमिस्ट थे बाल गंगाधर तिलक। क्या था इनका नाम? बाल गंगाधर तिलक था। बाल गंगाधर तिलक जो थे हैं, इन्हें बाल कहा जाता था, बा, लाल बाल पाल, बाल लाल पाल, इसका मतलब है बाल गंगाधर तिलक, लाल से लाला लाजपत राय और पाल से बिपिन चंद्र पाल। ये तीनों ही इंपॉर्टेंट एक्सट्रीमिस्ट लीडर्स थे। इन्होंने शिवाजी फेस्टिवल, गणेश फेस्टिवल इन्होंने ही स्टार्ट किया बाल गंगाधर तिलक जी ने। इन्होंने दो मैगजीन्स, इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर मैगजीन्स भी लिखी, केसरी और मराठा नाम की, केसरी और मराठा। क्लियर है? होम रूल मूवमेंट भी किन्होंने स्टार्ट किया? एनी बेसेंट के साथ मिलके 1916 में होम रूल मूवमेंट भी बाल गंगाधर तिलक ने, है ना, होम रूल हुआ आपका। 1908 में स्वदेशी बायकॉट, है ना, जब स-, अ, अ, विदेशी बायकॉट कर रहे थे, मतलब स्वदेशी मूवमेंट चली हुई थी कि, अ, स्वदेश के ही लोगों का जो भी, अ, सामान है उसे ही यूज करेंगे, बाहर से कुछ नहीं खरीदेंगे। ये सब स्ट्रेटजी भी जो स्वदेशी आंदोलन में जेल हो गई थी इन्हें 1908 में। क्लियर है? 6 साल की जेल हो गई थी इन्हें।
क्लियर है? क्लियर है, वेरी गुड, वेरी गुड बेटा, बहुत सही जा रहे हो। ऐसे ही करते रहें, क्वेश्चंस को देखो, प्रैक्टिस करो, है ना, जितना हो सके प्रैक्टिस करते रहो। चलिए next one, partition of Bengal was sought to be, uh, brought about by. Partition of Bengal की, ये तो सीधा सीधा क्वेश्चन, लॉर्ड कर्जन ने 1905 में, 1905 में बंगाल का विभाजन किया वेस्ट बंगाल और ईस्ट बंगाल के अंदर। जो आज आप ईस्ट बंगाल देखते हैं ये उस टाइम का बांग्लादेश है, मतलब अब का बांग्लादेश उस टाइम का ईस्ट बंगाल था। क्लियर है? चलिए next one is India's attitude towards the British in during the First World War was that of. यहां से यानी इंडिया का जो पहला व-, अ, वर्ल्ड वॉर हुआ, इंडिया के <clears throat> पूरे वर्ल्ड के अंदर पहला वर्ल्ड वॉर हुआ जब, यानी during the first world war was that of active help, मतलब पूरी तरह से हेल्प करते थे हम। क्लियर है? ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। इंडियाज एटीट्यूड, कैसा एटीट्यूड था? एक्टिव हेल्प, उस टाइम तो सहायता दे ही रहे थे। क्लियर? उस टाइम हम सहायता दे ही रहे थे इन्हें। Next one, whom did the Constituent Assembly elect its permanent chairman? अब क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चन चल रहे हैं अभी, ऐसे मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं, PREVIOUS YEAR PAPER है ये, ठीक है, PREVIOUS YEAR PAPER में जीके के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। बहुत बढ़िया भाई Sanjeev Ujhana, thank you sir, thank you Sanjeev ji, thank you. चलिए next one is whom did the Constituent Assembly elect as its permanent chairman? देखिए यहाँ पे जो चेयरमैन है इसी को प्रेसिडेंट भी बोला जाता था। उस टाइम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को परमानेंट प्रेसिडेंट बनाया गया। देखिए ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का मतलब होता है संविधान सभा, जिन्होंने हमारा संविधान बनाया। Constituent Assembly formed our Indian constitution. इसी के परमानेंट चेयरमैन यानी परमानेंट प्रेसिडेंट चुने गए थे 11 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946 को, 1946, 11 दिसंबर 1946 को परमानेंट प्रेसिडेंट चुना गया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। यही आगे चल के 1950 में क्या बनते हैं हमारे देश के राष्ट्रपति। अब वो राष्ट्रपति वाले प्रेसिडेंट भी कौन बनते हैं? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी। अब दूसरी बात करें तो यहां पे जो 9th of the December 1946, the first meeting of Indian National Congress, 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग के अंदर जो टेम्परेरी चेयरमैन बने थे वो थे सच्चिदानंद सिन्हा। क्या नाम था उनका? सच्चिदानंद सिन्हा। वो बहुत ही सीनियर मोस्ट सिटी, अ, उस टाइम के उस मेंबर थे, अ, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के, इसीलिए उन्हें बना दिया गया था प्रेसिडेंट टेम्परेरी, ताकि वो परमानेंट प्रेसिडेंट के चुनाव करवा सकें।
क्लियर है जी? चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। The first meeting of non aligned movement in India held in the year. देखिए नॉन अलाइंड मूवमेंट जो है 1983 में, पहली ज-, कब हुई? 1983 में। क्या ये बात समझ में आई आपको? 1983। Clear? Next one is which of the following is called as primary rocks. अब जो क्वेश्चन आपके स्टार्ट हो गए हैं, अब आपके क्वेश्चन जो स्टार्ट हो गए हैं वो हो गए आपके ज्योग्राफी के। हिस्ट्री हमने जितना PREVIOUS YEAR PAPER मैं डिस्कस कर रहा हूं, PREVIOUS YEAR PAPER में हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस थे हमने कर लिए हैं। अब हम ज्योग्राफी से स्टार्ट करेंगे। बहुत ही इजी है आपकी ज्योग्राफी, आसान क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। बिल्कुल कविता, बिल्कुल सही फैक्ट आपने बोला है कि, अ, 1885 में कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, अ, जो, अ, इंडियन नेशनल कांग्रेस, नहीं बेटा कविता जी, कविता, कविता बेटा आपने 1885 सही लिखा है, आप आईएनसी की बात कर रहे हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस की। ए ओ ह्यूम्स एक, अ, retired ICS Indian civil officer थे, इंडियन सिविल सर्विस के अंदर, जिसे आज आईएएस बोला जाता है, ये रिटायर्ड ऑफिसर थे, अंग्रेज अधिकारी थे, अ, ए ओ ह्यूम्स। इन्हें फादर ऑफ कांग्रेस भी बोला जाता है। इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना, establishment of Indian National Congress was happened in eighteen, 1885, 1885 के अंदर। ठीक है जी। तो जो इग्नियस रॉक्स है, बहुत ही perfect answer given by Sakshi Pandey, बिल्कुल सही आंसर। अ, प्राइमरी रॉक्स का एग्जाम्पल है यहाँ पे इग्नियस रॉक्स। क्लियर है? अर्थ के क्रस्ट से भी मिलता है हमें इग्नियस, ऊपर, अ, नीचे से जब मैग्मा आ रहा होता है फिर वो लावा की फॉर्म में अपने, अ, सरफेस में, अर्थ के सरफेस पे जम जाता है, डिपॉजिट हो जाता है, तब हमें वो रॉक्स मिलती हैं और उन रॉक्स को इग्नियस रॉक्स कहा जाता है। तो स्टार्टिंग के टाइम पे यानी प्राइमरी फेज, यानी द, अ, द इनिशियल फेज है रॉक्स का, वो इग्नियस रॉक्स ही आई हैं। इग्नियस मीन्स आग्नेय शैलें जो धरती के नीचे से आती हैं लावा की फॉर्म में, जिसे हम ज्वालामुखी वोल्केनो कहते हैं। वोल्केनिक इरप्शन से इग्नियस रॉक्स बाहर निकलती हैं। क्लियर है? क्या ये बात समझ में आई? जल्दी से मुझे बताएं। ठीक है जी। Next one, which of the following waves are the fastest wave, fastest of all the earthquake waves? देखिए, अ, दो तरह की वेव्स होती हैं, समझिए, दो तरह की इनर वेव्स हैं, दो हैं बॉडी वेव्स जिन्हें इनर वेव्स भी कहा जाता है, body waves and surface waves. Body waves में टू इंपॉर्टेंट वेव्स है, primary waves and secondary waves.
फिर यही आपकी सरफेस वेव्स में भी दो हैं, एक लव वेव्स और एक रेलीफ वेव्स। आपको इतना डीप में नहीं जाना है, आपसे पूछा गया है कि सबसे फास्ट कौन सी मूव करती हैं, तो प्राइमरी वेव्स जो हैं, प्राइमरी वेव्स सबसे फास्ट मूव करती हैं, ठीक है। सबसे तेज स्पीड से जो वेव्स मूव करती हैं वो पी वेव्स है। क्लियर है? चलिए next one, which of the following is also called the thunderstorm clouds? Thunderstorm clouds किन्हें, किन क्लाउड्स को कहा जाता है, किन बादलों? देखिए बादल चार टाइप के इंपॉर्टेंट पढ़ लेते हैं, है ना, स्ट्रेटस, क्यूमुलस, निम्बस, ये सभी बादलों के टाइप्स हैं, प्रकार हैं। क्यूमुलस है ना। तो इसमें जो आपसे पूछा गया है वो पूछा गया है कि थंडरस्टॉर्म, बिजली की गड़गड़ाहट से कौन सा आता है साथ में, है ना, सबसे ज्यादा शोर करता हुआ। तो इनमें जो आपसे पूछा गया है वो आपने आंसर करना है, ठीक है जी। तो मैं यहाँ पे जो आंसर है वो है क्यूमुलोनिम्बस। क्यूमुलोनिम्बस क्या ये एक, ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन है क्यूमुलस और निम्बस क्लाउड्स का। क्यूमुलस क्लाउड्स और निम्बस क्लाउड्स का कॉम्बिनेशन जो कि एक हाई क्लाउड्स नहीं है, एक मिड क्लाउड्स है, एक लो लेवल क्लाउड्स है, इन्हें लो क्लाउड्स भी हैं ये। तो इसी में आता है आपका, क्या आता है आपका, थंडरस्टॉर्म के साथ बादल आते हैं ये। क्या ये बात समझ में आई? चलिए आगे बढ़ते हैं। The smallest but most destructive and violent of all the types of storms, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है जी, कि इनमें जो, अ, मोस्ट डिस्ट्रक्टिव है, मींस सबसे ज्यादा, अ, डिस्ट्रॉय करने वाला, मींस नुकसान पहुँचाने वाला, हार्मफुल और वॉयलेंट, बहुत ही एग्रेसिव, बहुत तेज स्पीड के साथ। तो यहाँ पे टोर्नेडो ऐसा आता है, हरिकेन और टाइफून्स इतने तेज नहीं आएँगे, दिस इज टोर्नेडो। टोर्नेडो जो है ये, अ, स्पाइरल शेप में घूमता हुआ आएगा, क्लियर है, और बहुत ही डिस्ट्रक्टिव और वॉयलेंट होता है इन सभी में। ये जितने भी ऑप्शंस में दिए हुए हैं, दीज आर साइक्लोन्स, ये सभी साइक्लोन्स हैं। इन साइक्लोन्स में टोर्नेडो सबसे, अ, पावरफुल माना जाता है क्योंकि इसके अंदर जो वैक्यूम है वो ज-, अ, लो प्रेशर और हाई प्रेशर का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है जी। चलिए, flat topped sea mounts are known as, sea mounts are known as, यानी ज-, आ, हमारे ओशंस के अंदर, ओशंस के अंदर भी माउंटेन्स हैं, प्लेटूज हैं। तो ऐसा फ्लैट सी माउंट्स यानी माउंटेन, जिन्हें मिड ओशनिक रिज भी बोला जाता है, इन्हें ग्योइट्स बोला जाता है, गायोट्स बोला जाता है, गायोट्स बोला जाता है इन्हें। ये गायोट्स जो होते हैं ये फ्लैट टॉप्ड, मतलब कुछ इस तरह के होते हैं, कुछ इस तरह के। यहाँ देखिए टॉप देखेंगे तो ये फ्लैट है इनका थोड़ा, क्लियर है? क्या ये बात समझ में आ रही है?
बिल्कुल बिल्कुल, आप बस करते चले जाएं आप। The highest salinity is found in, सबसे ज्यादा नमक खारापन जो है आपके रेड सी के अंदर है। रेड सी, रेड सी, लाल सागर में सबसे ज्यादा नमक मिलता है इनमें से, ठीक है, जो दिए गए हैं option. The best soil for plant growth, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ट्वेंटी सेवेंथ क्वेश्चन का जवाब दें जल्दी से, एक बार जवाब दें। साक्षी पांडे, तब कविता, बेटा जल्दी से जवाब दिया करो आप, जल्दी से जवाब लिख दिया करो। जो लोमी सोयल है, लोमी बोल देते हैं इसे, loamy soil is the right one, the best soil for plant growth, पौधों की ग्रोथ के लिए सबसे अच्छी सोयल है loamy soil. Which of the following is not a part of same food chain? इनमें देखिए आपको पता है इकोसिस्टम के अंदर भी आपने पढ़ा था, ये ज्योग्राफी का ही हिस्सा होता है। इसके अंदर आपने देखा था कि फूड चेन पढ़ते हैं। जैसे हमें, अगर मैं फूड चेन की बात करूं तो दे, देखिए फ्रॉग, स्नेक, इंसेक्ट, गोट। क्या देखिए इंसेक्ट को यहाँ पे, जो है, फ्रॉग जो है इंसेक्ट को खाएगा, फ्रॉग जो है वो इंसेक्ट को खाएगा, और जो स्नेक है ये फ्रॉग को खाएगा। तो ये एक चेन है, but goat is not part of this chain, है ना। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात, इतनी सी बात है, बस इतनी सी बात है। चलिए नेक्स्ट वन देखते हैं। Which of the following is not an adverse effect of deforestation? इनमें से पौधे काट, मतलब जंगल कटाई के कारण, वनों की कटाई करने से, डिफॉरेस्टेशन, फॉरेस्ट कटिंग से क्या एडवर्स इफेक्ट नहीं होगा? डिजर्टिफिकेशन होगा, बिल्कुल होगा, पौधे ही नहीं रहेंगे, जंगल नहीं रहेंगे तो मरुस्थल ही बनेगा। लैंडस्लाइड्स बिल्कुल, पौधे ही नहीं होंगे तो रूट जो नीचे हैं वो जो जमीन को जकड़े हुए हैं, लैंड को एक्वायर किए हुए हैं, जोड़े हुए हैं, वो नहीं रहेगा। फ्लड्स भी आएंगे, पौधे ही नहीं होंगे, स्लाइड्स, अगर लैंडस्लाइड्स होनी स्टार्ट होगी, भू, भूस्खलन मीन्स भूमि का टुकड़ा टूट के जाने लगा तो पानी भी आ सकता है वहां से आसानी से, तो फ्लड। तो एसिड रेन जो है इसका एडवर्स इफेक्ट नहीं माना जाता डिफॉरेस्टेशन का। क्या ये बात समझ में आई? चलिए नेक्स्ट वन, स्टेपी ग्रासलैंड है, स्टेपी ग्रासलैंड है, ये कैसी ग्रासलैंड है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। स्टेपीज बहुत सारी है, स्टेपीज है, है ना। तो ये जो है आपकी प्रेरीज, स्टेपीज, ये सभी ग्रासलैंड्स हैं। कुछ टेम्परेट हैं, कुछ आपकी जो हैं जो टोरिड रीजन वाली हैं, ठीक है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स भी हैं और टेम्परेट भी। तो ये वाली कौन सी हैं? स्टेपी है आपकी सेमी एरिड रीजन में, मतलब आधा शुष्क अक्षेत्र, आधा शुष्क अक्षेत्र में, ठीक है। तो जल्दी से एक बार स्टूडेंट जल्दी जल्दी से नोट कर ले इन क्वेश्चन को। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन एक बार देखें, बाडोइंस जो हैं, बाडोइंस जो हैं वो किस चीज से रिलेटेड है यहाँ पे, जल्दी से बत, मुझे बताएं। जो आपकी बेडोइंस हैं वो किस चीज को बोला जाता है, जल्दी से आंसर करें। बिल्कुल यहां पे जो आंसर होगा ये कैमल को बोला जाता है। ये जो बोडाइंस हैं ये क्या होते हैं, ट्राइबल पीपल हैं, ट्राइबल पर्सन हैं, ये कबीलों में रहते हैं और इन्हें बोडाइंस कहा जाता है। और ये बेसिकली क्या पालते हैं, ये कैमल्स को पालते हैं, ऊंटों की, ऊंटों को पालते हैं। कुनीन एक ड्रग है, कुनीन मलेरिया के लिए दी जाती है, मलेरिया। और यहाँ पे is extracted from bark of, यानी जो कुनीन दवाई है वो किस पेड़ से हमें मिलेगी, किस ट्री से, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा सिनकोना ट्री। सिनकोना ट्री से कुनीन की दवाइयां तैयार की जाती हैं। प्लांटेशन एग्रीकल्चर इज, यानी प्लांटेशन एग्रीकल्चर का मतलब एग्रीकल्चर के साथ साथ बागवानी भी, प्लांटेशन भी हो रही हो, तो इस तरह की खेती को क्या कहेंगे? बहुत ही इजी क्वेश्चन। इस तरह की क्वेश्चन मान लिया कि प्लांटेशन एग्रीकल्चर पूछा गया है आपसे, तो इस खेती को क्या कहेंगे? तो ये बेसिकली एग्रीकल्चर तो है ही, और एग्रीकल्चर है तो लेबर इंटेंसिव तो है ही। अब प्लांटेशन की बात करें तो ये कैपिटल इंटेंसिव भी होगा, क्योंकि अगर बागवानी है, फ्रूट्स वगैरह, फ्लावर्स वगैरह उगाए जा रहे हैं साथ में खेती के साथ साथ, तो और ज्यादा कैपिटल और ज्यादा पैसा कमाया जा सकता है। तो इसे कैपिटल इंटेंसिव और लेबर इंटेंसिव दोनों ही कहा जाता है। तो option A is the right answer, option D is the right answer, both A and B. समझिए इन बातों को, बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं ये। ये क्वेश्चंस आपको आगे भी देखने को मिल सकते हैं। तो इन क्वेश्चंस को अगर आपने PREVIOUS YEAR PAPERS को ढंग से पढ़ लिया, समझ लिया, तो आप तैयारी बेहतर कर सकते हैं फिर। ठीक है जी।
Russia is the chief producer of, जो रशिया है, रशिया कंट्री है, ठीक है जी, रशिया के अंदर सबसे ज्यादा नेचुरल गैस का एक्सपोर्ट किया जाता है, सबसे ज्यादा मतलब चीफ प्रोड्यूसर नेचुरल गैस का है, नेचुरल गैस, ठीक है जी। Next one, Mount Everest is located in. देखिए माउंट एवरेस्ट सबसे इम्पो-, आ, ये सभी को पता है, ये फैक्ट, सबसे ऊँची चोटी है, the highest peak of the world which lies in, um, Nepal region in Himalayas, clear है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका नेपाल के अंदर। देखिए कार्डमम हिल्स को और क्या बोला जाता है, कार्डमम हिल्स को क्या बोलेंगे? यहाँ पे जो है ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है, ठीक है, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग भी है क्योंकि, अ, बहुत सारी किताबें येलगिरा हिल्स भी कहती हैं और पलानी हिल्स भी कहती हैं। तो यहाँ पे फिर भी, अ, प्रेफरेबल आंसर आप पलानी हिल्स को डाल दें, ठीक है। इसे यालागिर हिल्स भी बोला जाता है कुछ रीजंस में। क्या ये बात समझ में आई? देखिए एक आध क्वेश्चन ऐसा आ ही, अ, जाता है गवर्नमेंट Exams में जो कंफ्यूजिंग रह जाता है, ठीक है जी। नेक्स्ट वन देखते हैं। Kaladan is an important river of, Kaladan, Kaladan जो है एक रिवर है, एक इंपॉर्टेंट रिवर है जो किस स्टेट के अंदर फॉलो, अ, फ्लो करती है? कालादान, कालादान जो है वो मिजोरम के अंदर, किसके अंदर? मिजोरम स्टेट के अंदर। चलिए next one, which of the following places receives maximum sunlight during December? इनमें से कौन से प्लेसेस जो हैं सबसे ज्यादा सनलाइट मिलेगी दिसंबर के मंथ में? इनमें से जो दिए गए ऑप्शन है आपके पास, शिलोंग दिया हुआ है, रांची, कन्याकुमारी, जोधपुर। तो यहाँ पे दिसंबर के महीने में जो है आपको पता है दिसंबर के महीने में लो प्रेशर क्रिएट हो रहा होता है हमारी साउथ इंडिया में, तो आंसर हो जाएगा आपका कन्याकुमारी। कन्याकुमारी लो प्रेशर क्यों हुआ? बारिश आती है ना, आ, आ, यहाँ पे रिट्रीटिंग मानसून का भी सीन रहता है साउथ इंडिया में, तो यहाँ पे जो है, अ, लो प्रेशर इसीलिए क्योंकि सनलाइट मैक्सिमम डली हुई है, तो यहाँ पे Kanyakumari is the right answer. Which of the following states does not possesses acidic soils? इनमें से कौन से स्टेट में एसिडिक सॉइल्स नहीं मिलती? आपसे क्वेश्चन, तो राजस्थान में एसिडिक सॉइल नहीं है। Next one, which river has been harnessed under Bhakra Nangal project? यानी भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट जो बहुत आसान सा क्वेश्चन, सतलुज रिवर में है आपका, सतलुज रिवर में भाखड़ा नंगल प्रोजेक्ट। आप आंसर नहीं कर रहे भाई। नीतू चौधरी, नीतू चौधरी नेपाल ने आंसर, ये पीक वाला आंसर किया था इन्होंने शायद।
साथ साथ आंसर करो भाई, आप लोग भी आंसर करते हुए चले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आप जल्दी से। In which state of India the sex ratio is more than 1000? बहुत बढ़िया। कौन सा स्टेट है इंडिया का ऐसा? ये 2011 पूछा गया है, यानी 2011 का सेंसस के अकॉर्डिंग सेक्स रेशो मतलब महिलाएं ज्यादा हैं, 1000 का मतलब है, आ, 1000 में कितनी महिलाएं, आ, 1000 फीमेल के स-, आ, मेल के साथ। तो यहाँ पे जो आपका, आ, जो स्टेट है वो है आपका केरला। पढ़े लिखे लोग हैं, सबसे ज्यादा, आ, 90% के करीब साक्षरता, 90 प्लस, 90 से भी ज्यादा परसेंटेज में यहाँ के लोग पढ़े लिखे हैं, शिक्षित। Which of the following is the longest irrigation canal in India? सबसे बड़ी इरिगेशन कैनाल का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? इरिगेशन का मतलब होता है कि, अ, ऐसी नहरें जो सिंचाई पर्पज से, सिंचाई के लिए, तो ये यमुना कैनाल जो है सबसे ज्यादा इरिगेशन कैनाल है। Next one, the main objective of IRDP. IRDP का मेन जो ऑब्जेक्टिव है वो है rural development and poverty alleviation. Clear है? Next one, mid day meal scheme was launched in 1995। अब, अ, पता है सरकारी स्कूलों में, अ, शायद ये, हाँ, प्राइमरी स्कूल में ही खाना दिया जाता है, अब तो पता नहीं कि आगे भी देते होंगे अगली क्लासेस की। तो प्राइमरी स्कूल के बच्चों को सरकारी स्कूलों में मिड डे मील की शुरुआत जो है 1995 में हुई। ऐसा इसलिए कि यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ प्राइमरी एजुकेशन का, प्राइमरी एजुकेशन को फो-, अ, प्रमोट करने के लिए ये सब हुआ। The head office of NABARD is located in Mumbai में है नाबार्ड का ऑफिस। नाबार्ड एक बैंक, अ, जो एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए लोन देते हैं। Currency swap is an instrument to manage, ये इंटरेस्ट रेट रिस्क को मैनेज करते हैं। इंटरेस्ट रेट रिस्क को मैनेज करने के लिए करेंसी स्वैप का यूज किया जाता है। ये एक instrument which is used in economic. अब इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं ना, अब आपके इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि गिल्ट एज्ड मार्केट में मार्केट ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज बोला जाता है। गिल्ट एज्ड मार्केट का मतलब होता है कि गवर्नमेंट की कुछ सिक्योरिटीज, कुछ कागज हैं जिन पे सरकार की मोहर लगी होती है और इन सिक्योरिटीज में ये होता है कि डॉक्यूमेंट ले लें, पैसा दे दें। जब भी सरकार को पैसे की जरूरत होती है तो गवर्नमेंट अपनी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को सेल करती है मार्केट के अंदर। इसी मार्केट को गिल्ट एज्ड मार्केट भी कहा जाता है। The monetary policy of India is announced by RBI के गवर्नर का ये काम है, मॉनेटरी पॉलिसी एमपीसी। इसमें छह मेंबर होते हैं जिनमें one of the chairman of this monetary policy committee is RBI governor. RBI का गवर्नर ही चेयरमैन होता है आप, आपकी एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का। चलिए, which gives major contribution to total deficit of government of India. Total deficit में मतलब कमी, डेफिसिट मींस कमी, तो फिस्कल डेफिसिट का मतलब होता है पैसों की कमी, है ना। फिस्कल डेफिसिट जो है technical term which is used in economics, ठीक है जी। तो फिस्कल डेफिसिट मेन कंट्रीब्यूट करता है आपकी टोटल डेफिसिट में। Invisible export means export of services, prohibited goods. जल्दी से आंसर करें। फिफ्टीथ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है कि इनविजिबल एक्सपोर्ट का मतलब है सर्विसेज। क्या होता है जी? सर्विसेज। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका फिफ्टीथ क्वेश्चन, इनविजिबल एक्सपोर्ट, ऐसा एक्सपोर्ट जो विजिबल नहीं हो पा रहा, उसकी आ, वो आ, फिजिकल फॉर्म में नहीं है, बेसिकली कैश फॉर्म में नहीं है, है ना, हमें नजर नहीं आ रहा, तो उस एक्सपोर्ट को क्या बोलेंगे? वो सामान थोड़ी ना है, वो ह्यूमन बींग्स हैं, वो हमारी सर्विसेज हैं। Next one, the speaker of the Lok Sabha can resign his office by addressing his deputy speaker of Lok Sabha. जब लोकसभा के स्पीकर को रिजाइन देना होगा तो वो रिजाइन किसके हाथ में देके आएगा, तो वो रेजिग्नेशन किसको एड्रेस करेगा, तो वो डिप्टी स्पीकर, लोकसभा के डिप्टी स्पीकर को देगा। Which of the following is not a characteristic of Indian administration? भारतीय राजव्यवस्था में कौन सा इंपॉर्टेंट फीचर नहीं है? तो यहाँ पे जो है डायरकी, डायरकी नहीं है, डायरकी मतलब होता है दोहरा शासन, दोहरा शासन इंडिया के अंदर अभी नहीं है। ब्रिटिश टाइम में दोहरा शासन हुआ था पर अब नहीं है। Next one, which of the following classes can not avail of some fundamental rights? इनमें से किस, किन क्लासेस को क्या नहीं मिल पाता? सारे के सारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो नहीं मिल पाते। क्लियर है? अब आ, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ एलियंस का मतलब था फॉरेनर्स, यानी बेसिकली वो लोग जो दूसरे देश के हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो फ्रेंडली कंट्री है उनको हम सिटीजन के कुछ राइट्स जो होते हैं हमारे वो हम दे देते हैं, लेकिन एनिमी अलायंस को हम नहीं देते, ठीक है।
Attorney general holds office during the pleasure of. Attorney general जो कि आर्टिकल 76 के अंदर होता है, ये चीफ लॉ ऑफिसर होता है at centre level. Centre level का सबसे बड़ा कानूनी ऑफिसर कौन है आपका? अटॉर्नी जनरल, जो अपने ऑफिस में होता है because it is, it is appointed by president and, and removal on the pleasure of president. तो प्रेसिडेंट की जब भी इच्छा होगी इसे निकाला, निकाल सकता है, अटॉर्नी जनरल को। क्लियर है? तो इसकी पोस्ट से इसे हटा, रिमूव कर सकता है। Who among the following was returned unopposed to the first Lok Sabha? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चंस जो है ना, एक्सेप्शन से क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, कि, अ, अनअपोज्ड, इसे अपोज भी नहीं किया गया था पहला लोकसभा में, ठीक है, ठीक है। तो ये थे डॉक्टर वाई एस परमार, ठीक है, वाई एस, इन्हें अनअपोज, इनके अपोजिट में था ही कोई नहीं, ठीक है। Next one, as a result of prorogation which of the following is not affected. Prorogation जब चल रहा होता है, रिजल्ट प्रोरोगेशंस, ठीक है जी, तो उस टाइम में को, किस चीज को, अ, प्रोरोगेशन मोशन के टाइम बिल्स जो हैं वो कभी नहीं रुकते, वो चलेंगे, बिल्स जरूर मूव होंगे। क्या ये बात समझ में आई? हाँ भाई, क्या ये बात समझ में आई? क्या ये बात समझ में आ रही है? मुझे जल्दी से लिखो, रिस्पॉन्स चाहिए आप लोगों का बेटा, एक बार जल्दी से रिस्पॉन्स करें, क्या ये बात समझ में आई? Joint sitting of the two houses, देखिए जॉइंट सिटिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो आर्टिकल 108 के अंदर होता है। 108 में जॉइंट सिटिंग, जो जॉइंट सिटिंग है लोकसभा और राज्यसभा दोनों मिलके किसी एक कानून को पास करते हैं। जॉइंट सिटिंग की जरूरत तब पड़ती है जब एक हाउस से बिल पास हो गया, दूसरे हाउस ने मना कर दिया, डेडलॉक की कंडीशन हुई, साथ में प्रेसिडेंट ने उन्हें दोनों को एक जगह पे बुलाने का ऑर्डर दे दिया और इसका हेड रहेगा, इसको जो संभालेगा प्रेसिडेंट, जो प्रिसाइड करेगा इस पूरी मीटिंग को, वो होगा स्पीकर। क्लियर? तो joint sitting of the two houses of Indian parliament are held to consider and pass a bill on which two houses disagree. क्योंकि डिसएग्री हो गए थे इसलिए इकट्ठे मिलके पास करना पड़ेगा, दोनों को एक साथ आके पास करना पड़ेगा। क्या ये बात समझ में आई? फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे था, आपने आंसर भी किया होगा। The power to extend और restrict the jurisdiction of high court, तो ये जो है हाई कोर्ट की जो, अ, पावर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पार्लियामेंट के हाथ में है the power to extend और restrict the jurisdiction of high court. High court की जुरिडिक्शन को वो है parliament. Chief minister of all the states are, मतलब देश के राज्यों में जितने भी चीफ मिनिस्टर हैं ये हमारी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल एनडीसी के मेंबर माने जाते हैं। Ex officio, ex, ex officio को समझो आप। एक्स ऑफिशियो का मतलब होता है, समझना इस बात को, ex officio means, ex officio means according to post, according to post. इसका मतलब होता है कि पोस्ट के अकॉर्डिंग, कि अगर कोई राज्य का सीएम बन जाता है तो ऑटोमेटिकली वो एनडीसी का मेंबर बन जाएगा, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का क्या क्या बन जाएगा, वो मेंबर बन जाएगा। Till which year the strength of state legislature assemblies has been fixed by. देखिए 2026 तक ये डिसाइड किया गया है कि इतनी ही कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज रहेंगी, मतलब इतने मेंबर्स के लिए स्टेट में इलेक्शन हुआ करेगा, ये 2026 तक। क्लियर है? 2000 पहले 2002 के लिए, 2001-2 के लिए फिक्स किया था, फिर 2026 के लिए फिक्स किया। न, अब आपसे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो आपसे पूछ रहे हैं कि which of the following states is not included in eastern zonal council. Eastern zonal council, east के जो जोनल काउंसिल बनती है वो सिक्किम उसमें भाग नहीं लेता। तो आपका बिहार, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल तीनों ही इंक्लूडेड रहते हैं ईस्टर्न जोनल काउंसिल के अंदर। क्या ये बात समझ में आई? चलिए next one, which of the following is not in the state list under the constitution of India. मतलब तीन तरह की लिस्ट होती हैं, स्टेट, यूनियन और कॉन्करेंट। क्या क्या होगी आपकी? स्टेट, यूनियन और कॉन्करेंट, जिसमें सेवन शेड्यूल के अंदर ये सब है। सेवन शेड्यूल में सातवें, आ, सातवीं अनुसूची के अंदर, सातवें शेड्यूल यानी सेवन शेड्यूल के अंदर स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट होती है। तो इसके अंदर को, आ, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं जिसमें सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट बनाएगी तो वो स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है। जिन पे कानून यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट है उन पे सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही कानून बना सकती है। तो यहाँ इंश्योरेंस जो है ये स्टेट लिस्ट में नहीं आता। फिशरीज, एग्रीकल्चर और गैम्बलिंग टाइप जो भी हैं ये सभी स्टेट लिस्ट में। A person to be qualified for contesting panchayat election must have attained the age of.
पंचायत के इलेक्शन के लिए उसकी एज होनी चाहिए 21 इयर्स, 21 साल का होना चाहिए मिनिमम 21 साल। इसका मतलब है कि 21 साल की एज में इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन होंगे। क्या ये बात समझ में आए? आप 21 साल की एज मिनिमम एज चाहिए होती है पंचायत के इलेक्शंस में एज ए उम्मीदवार कैंडिडेट खड़ा रहने के लिए। The right to vote in elections to the parliament, parliament के जो, अ, राइट वोट देने का अधिकार है वो एक लीगल राइट, वो एक आपका लीगल राइट है, नॉट अ नेचुरल फंडामेंटल नहीं है, एक लीगल राइट है वोट देना। First person of Indian Republic, ये जो इंडियन रिपब्लिक यानी भारतीय गणतंत्र के मेन हेड को बोला जाता है द प्रेसिडेंट। आसान। यूपीएससी जो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन 1909 के एक्ट के अकॉर्डिंग इंडिया के अंदर एस्टैब्लिश हुआ, 1909 act. Which of the following materials is a sound absorbing material? इनमें से साउंड को अब्जॉर्ब करने वाला मटेरियल जो है किसमें है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Sixty seventh question, easy one. Curtains, carpets, cushions, ये सब, अ, साउंड को अब्जॉर्ब नहीं करते हैं। कर्टेन्स जो हैं, कर्टेन्स यानी पर्दे जो हैं, ये साउंड को अब्जॉर्ब करेंगे। ठीक है जी। चलिए, which mirror has a wider field of view? सबसे ज्यादा वाइडर फील्ड ऑफ व्यू जो है वो कॉन्वेक्स मिरर का होता है। कॉन्वेक्स मिरर का सबसे ज्यादा वाइडर फील्ड ऑफ व्यू है, ज्यादा का देख सकते हैं। ड्यू टू हिज शेप, इसकी, अ, शेप के कारण है ना, इसकी बल्जिंग शेप, शेप के कारण, ये जो बल्ज बना हुआ है इस बल्जिंग के कारण ही, आ, ये इतना व्यूज दे सकता है wider. A DC device a which generates very high voltage, direct current पे चलने वाली एक बेसिक सी डिवाइस है जो हाई वोल्टेज को जनरेट करती है, उसे रेक्टिफायर बोला जाता है। क्या बोला जाता है स्टूडेंट? रेक्टिफायर बोला जाता है। जल्दी से आंसर्स को देखें, समझें, क्लियर है? रेक्टिफायर जो कि दो टाइप में भी होते हैं, फुल वे, फुल रेक्टिफायर और वेव रेक्टिफायर। क्या ये बात समझ में आ रही है? फुल वेव और हाफ वेव रेक्टिफायर होते हैं, जिनका काम है डीसी टू एसी और हाई वोल्टेज को कन्वर्ट कर लेंगे। The bright star Polaris is known as, जो पोलैरिस नाम का जो ब्राइटेस्ट स्टार है उसे आप क्या कहते हैं? उसका जो दूसरा नाम है वो है द स्मॉलेस्ट स्टार। ये सबसे छोटा तारा भी बोला जाता है पोलैरिस को। The layer of atmosphere close to the earth surface, earth की क्रस्ट सरफेस के सबसे नजदीक है ट्रोपोस्फेयर, जो कि 8 से 18 किलोमीटर की हाइट पे है।
आठ से अठारह, एट टू एटीन। क्या ये बात समझ में आ रही है? चलिए next one is washing soda is chemically known as sodium carbonate. Sodium carbonate को बोला जाता है washing soda. Solid carbon dioxide is called dry ice, यानी सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को आप क्या बोलेंगे? Dry ice. Which of the following is not a mosquito borne disease? इनमें से कौन सी डिजीज मच्छरों के काटने से नहीं होती? डेंगू, एलिफेंटासिस, येलो फीवर और टाइफाइड। आपसे आंसर पूछा गया। अब ये क्वेश्चन है आपके साइंस के क्वेश्चन है, काफी easy, typhoid. Next one, which one of the following snake is an oviparous? Oviparous Indian cobra है, ठीक है जी। Next one, the largest living flightless bird is ostrich. Ostrich सबसे बड़ा न उड़ने वाला पक्षी है। The best source of vitamin C, citrus fruit में अगर आप सिट्रस फ्रूट खा रहे हैं तो स्कर्वी रोग जो विटामिन सी की डेफिशिएंसी से हो जाता है, गम्स और स्किन में प्रॉब्लम, तो ये सब, अ, जो है सिट्रस फ्रूट खाइए, फिर उससे विटामिन सी की कमी नहीं होगी तो स्कर्वी भी नहीं होगा। Anaemia is caused due to deficiency of, ये एर्थ्रोसाइट्स की वजह से होता है। ब्लड के अंदर अगर आरबीसी का अकाउंट कम हो रहा है, आरबीसी का अमाउंट अगर कम हो रहा है तो आपको एनीमिया, जिसे खून की कमी भी कहा जाता है। द डिजीज साइफिल्स, जो सिफिल्स हो जाती है, ये सेक्सुअल कॉन्टेक्ट, ये एक सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से होने वाली सिफिल्स डिजीज है, सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से। Next one is the only ape ape found in India. तो हुलुक गिबोन इंडिया के अंदर सिर्फ एकमात्र ऐप ऐसा है, बहुत सारी ऐप की हैं, chimpanzees, leaf monkey, gorilla, orangutan, gibbon, ये सब, इनमें हुलुक गिबोन जो है वो इंडिया में, सिर्फ इंडिया में अगर पाया जाता है कोई एकमात्र ऐप की ब्रीड तो वो है हुलुक गिबोन। तो ये थे हमारे, अ, questions, previous year question paper थे HP clerk के, हिमाचल प्रदेश क्लर्क एग्जाम के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे आपके, अ, जो प्रीवियस ईयर में जो आए हुए क्वेश्चन थे। तो स्टूडेंट इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इसी क्वेश्चन के बेस पे, इन्हीं क्वेश्चंस के बेस पे हमने Mock Test Series लॉन्च की हुई है।
Mock test series launch की हुई है। तो ये टेन मॉक टेस्ट है, टेन मॉक टेस्ट सीरीज है, मतलब आपको जो है दस मॉक टेस्ट दिए जाएँगे, आप उन पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये आपके पास गिवन नंबर्स हैं कुछ, ये व्हाट्सएप का नंबर है, अगर आपको परचेज करने हैं, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन पेपर बने हुए हैं जो काफ़ी एग्जाम ओरिएंटेड होंगे और उसी एग्जाम की थीम पे बेस्ड है, ठीक है। Gyanm App में ही आपके ये पेपर होंगे, टाइमर के साथ पेपर होंगे, ठीक है जी। टाइमर के साथ उसी टाइमिंग में आपको महसूस होगा कि जैसा आपके आप HP clerk का जो ओरिजिनल पेपर देंगे उसी तरह से ये पेपर होगा। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पे दस mock test series at a rate of four double nine, चार सौ निन्यानवे रुपए की ये सीरीज है, ठीक है जी। तो ये भी आप परचेज कर सकते हैं। क्लियर है? इन नंबर्स पे जाके, और डिस्क्रिप्शन लिंक में भी इसका परचेजिंग लिंक मिल जाएगा। बहुत अच्छे पेपर बने हुए हैं, बहुत अच्छे मॉक टेस्ट बने हुए हैं, आप महसूस करेंगे कि बहुत अच्छी तैयारी होगी तो इन क्वेश्चंस को कवर कर सकेंगे। क्लियर है? चलिए, मैं अनिल अब आपसे अलविदा चाहता हूं। उससे पहले एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, जो भी स्टूडेंट ध्यान से सुन रहे हैं, जितने भी हमारे सब्सक्राइबर हैं और जो नए जुड़े हैं, प्लीज नए जुड़े हैं जो वो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें स्टूडेंट। अब मेरी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये है कि एचपी नर्सिंग एग्जाम के, नर्सिंग एग्जाम होता है जो नर्सिंग एग्जाम, तो ये HP Punjab MNS military nursing service exam के कोर्स लॉन्च हो चुके हैं, इनके कोर्स लॉन्च हो चुके हैं, इनके मॉक टेस्ट भी लॉन्च हो चुके हैं। तो जो भी अपने फ्रेंड या रिलेटिव में जो भी तैयारी कर रहे हैं नर्सिंग एग्जाम की, तो नर्सिंग एग्जाम के कोर्स लॉन्च हो चुके हैं। आप विजिट कर सकते हैं Gyanm के ऑफिशियल चैनल्स पे भी और Gyanm की साइट्स पे भी आपको एडवर्टाइज भी मिल जाएगा। इसके कोर्स पब्लिश हो चुके हैं। तो जो भी रिलेटिव आपके HP nursing, Himachal Pradesh nursing exam, military nursing, Punjab nursing, Chandigarh PGI nursing, जो भी आपके नर्सिंग एग्जाम की तैयारी करते हैं आप, तो यहाँ पे एडमिशन इसके ओपन हो चुके हैं, कोर्स पब्लिश हो चुका है, आप ये भी परचेज कर सकते हैं जो तैयारी कर रहे हैं। क्लियर है? तो आज के सेशन में इतना ही स्टूडेंट। मैं अनिल फिर से आपका स्वागत करूँगा इसी प्लेटफॉर्म पे, लेकिन तब तक आप जुड़े रहें Gyanm College इस चैनल के साथ, बने रहें यहाँ पे Gyanm जिस तरह के कमिटमेंट करता है उन्हीं कमिटमेंट्स को वो फॉलो करता है, उन्हें पूरा भी करता है। क्लियर है? तो इतना थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग, मतलब इतने टाइम सेशंस तक आप जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं इंपॉर्टेंट एक चीज़ और, दो चीज़ें मैं आज, एक तो मैंने PREVIOUS YEAR PAPER करवाया और एक मैं अनाउंसमेंट लेके आया हूं कि HP CLERK की मॉक टेस्ट भी निकल चुकी है और HP NURSING EXAM का कोर्स भी पब्लिश हो चुका है। So thank you joining this session, thank you guys.